Thank you so much Usama and Fiza. और नाज़रीन, Star Debater की तलाश में मैं हूँ महविश तबस्सुम और मेरे साथ मौजूद हैं जजेस मेरे बहुत प्यारे सुमैया रिजवान और मुदस्सिर इकबाल। जनाब कैसे हैं आप?
जी फर्स्ट क्लास, बिल्कुल ठीक ठाक।
आज का जो Debate Competition है, ये मुदस्सिर भाई को देख के हमारी टीम कह रही है रोज़ा लग रहा है।
<laughs>
<laughs> नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा, आज हमारा जो कंपटीशन है ना वो बड़ा इंटरेस्टिंग होने जा रहा है क्योंकि हमारे जो कंटेस्टेंट्स हैं आज वो छोटी छोटी तीन बच्चियां हैं।
अच्छा।
जी।
हम्म।
बच्चों में तो वैसे ही प्यार आ रहा होता है। <laughs> तो और दूसरी एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमारा जो आज टॉपिक है वो मज़ाहिया टॉपिक है। अब देखना ये है कि जो छोटी छोटी बच्चियां हैं ये वैसे तो वैसे ही इनको देखकर इन पे प्यार आ रहा है, लेकिन ये आज दिल कैसे जीतती हैं ये जब डाइस पर आएंगी तभी पता चलेगा। जनाब टॉपिक है आज का, ऐसा मेरे साथ ही क्यों होता है। तो देखते हैं कि ये कैसे अपने टैलेंट का मुजाहरा करती हैं। अबीहा नुमान है हमारे साथ, आयशा काजी हैं और आमना रियाज हैं। सबसे पहले अबीहा नुमान, मैं आपको दावत देना चाहूँगी, आप आएँ डाइस पर और इजहार ख़याल करें। चलें, रेडी? चलें, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब।
जनाब सदर, इस वक्त मैं अजीब मुश्किल में हूँ और सोच सोच कर मेरा सर दर्द से फटा जा रहा है। अभी कल ही की तो बात है, अम्मी ने मुझे सामने वाली दुकान से दूध लाने के लिए भेजा। जब मैं घर से बाहर निकली तो मैंने देखा कि मेरी सहेली आमना ने खूबसूरत फ्रॉक पहनी हुई है। मैं फ़ौरन इसके पास पहुंची, इसकी फ्रॉक की तारीफ़ की तो वो बोली, ये मैंने अपने मामू की शादी में पहनी थी, मामू ने मुझे खूबसूरत गुड़िया भी तोहफे में दी है, आओ मैं तुम्हें दिखाऊँ। वो मुझे अपने घर ले गई, हम दोनों गुड़िया से खेलने लगे। मुझे वक्त गुजरने का एहसास तब हुआ जब अब्बू मुझे तलाश करते करते आमना के घर आए। फिर मुझे ख्याल आया मैं तो दूध लेने निकली थी। बस फिर अब्बू ने जो मेरी क्लास ली, जो मेरी क्लास ली, ना पूछे कि मुझ पे क्या गुजरी। और मैंने सोचा कि ऐसा मेरे साथ ही क्यों होता है। सदर ज़ी वकार, यही नहीं, एक दिन मेरा स्कूल जाने का बिल्कुल मूड नहीं था तो मैंने रात को अब्बू की कार की चाबियां एक गमले में छुपा दी। सुबह अब्बू और अम्मी चाबियां तलाश करते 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 थक गए। जब स्कूल का वक्त गुजर गया तो मैंने चाबियां निकाल कर अब्बू को दे दी और बताया ये तो मैंने छुपाई थी। बस सर अली वकार, आप तो समझ गए होंगे ना कि इसके बाद मेरे साथ क्या हुआ होगा। सदर अली वकार, चंद रोज़ पहले की बात है, अब्बू के दोस्त नासिर चाचू ने दरवाजे पर दस्तक दी। अब्बू ने इन्हें खिड़की से देख लिया तो मुझसे बोले, नासिर चाचू को मना कर दो कि मैं घर पर नहीं हूँ। अब मैं ठहरी मासूम, मैंने दरवाज़ा खोला और इन्हें बताया कि अब्बू कह रहे हैं कि वो घर पर नहीं है। नासिर चाचू को गुस्सा आया, दोनों की दोस्ती ख़त्म हो गई। फिर क्या था, अब्बू ने मेरी जो खैर मिटाई, जो खैर मिटाई, अब ना पूछे कि मुझ पर क्या गुजरी। मगर तब भी मैंने यही सोचा कि ऐसा मेरे साथ ही क्यों होता है। सदर अली वकार, मेरे अंकल मुझसे पूछने लगे, बेटा बताओ दुश्मन किसे कहते हैं? मैंने कहा दुश्मन के हस्ब अदावत तीन दर्जे हैं, नंबर एक दुश्मन, नंबर दो जानी दुश्मन, नंबर तीन रिश्तेदार। सदर वकार, मेरी अम्मी मुझसे कहने लगी, बेटा टीपू सुल्तान कौन है? मैंने कहा पता नहीं। अम्मी ने गुस्से से कहा अब पढ़ाई पर ध्यान दो। फिर अम्मी से मैंने सवाल किया, ये नौशीन आंटी कौन है? अम्मी ने कहा पता नहीं। फिर क्या था, मैंने अम्मी को कहा अम्मी आप अब्बू पर ध्यान दो, समझ गए ना सदर वकार। इसी तरह एक दिन मेरे अब्बू मुझसे कहने लगे, अगर इस बार इम्तिहान में फेल हुई ना तो मुझे अब्बू मत बुलाना। कुछ दिनों के बाद रिजल्ट आया, अब्बू ने कहा कैसा रहा रिजल्ट? अब मैं क्या कहती, मैंने कह दिया सॉरी नुमान राठौर साहिब। बस फिर क्या था, फिर तो हद ही हो गई। अब आप ही बताएं सदर वकार कि ऐसा मेरे साथ क्यों होता है? शुक्रिया।
बहुत ही ज़्यादा क्यूट, मुझे तो खैर बहुत ज़्यादा पसंद आई है, मेरा तो दिल जीता है जनाब अबीहा ने। नेक्स्ट है जनाब आयशा काजी। जी आयशा आए, इजहार ख्याल करें। कंपटीशन टफ बना दिया अबीहा ने मेरे अपने ख्याल में, लेकिन बाकी तो जजेस की राय होगी जो भी होगी। रेडी हैं आप? रेडी?
हम्म, ठीक।
आपका टाइम स्टार्ट होता है अब।
अम्मी की आजकल तो अब्बू से है लड़ाई और उस पर कर दी मैंने शरारत तो हो गई मेरी ज़ोरदार पिटाई। आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? आप बड़े क्या समझते हैं कि सिर्फ आपकी ज़िंदगी में ही टेंशन है? मेरी ज़िंदगी में इतनी टेंशन है कि मैं बोल उठती हूँ कि आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है। नहाने की टेंशन, होमवर्क करने की टेंशन, पढ़ाई की टेंशन, अच्छी इफ्तारी खाने की टेंशन, ईदी मिलने की टेंशन, और तो और अम्मी दावत में जाते हुए अगर हमें अपने हाथों से मेकअप करें तो ठीक है, और अगर हम मेकअप कर लें तो कहती है पक्की लग रही हो पक्की। आपी आपी को आपी की रोज़ा खुशाई हुई तो उन्हें बहुत सारे लिफाफे मिले, और मेरी रोज़ा खुशाई हुई तो कोविड नाइन्टीन। मेहमान आए तो उनके सामने खामखाई क्यूट बनो, मीठी मीठी बातें करो। ये बात समझ में आई नहीं और अम्मी ने बतलाई नहीं। मैं मीठी बातें कैसे करूं जब मैंने चीनी खाई नहीं। और वही पुराना तालीमी निज़ाम, यकीन जानिए रट्टे लगा लगा कर हम ऐसे गधे बन चुके हैं जिसकी दुम झड़ चुकी है और खुर खिस चुके हैं। आप कहानी को ही ले लीजिए। एक कौवा प्यासा था, जग में थोड़ा पानी था। कौवे ने कहानी से बाहर आके कह दिया, अब मैं कंकरें नहीं डालूंगा, मुझे स्ट्रॉ ला के दो, मैं उसी से ही पानी पीऊंगा। हुए हमारे ओरल एग्ज़ाम शुरू। पहला रोल नंबर हमारा ही था। आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? टीचर ने पूछा, आयशा पाकिस्तान के बारे में कुछ बताइए। हमने फ़ख्र से कहा, टीचर पाकिस्तान हमारा वतन है। जी शाबाश, और सुनाइए। टीचर हम तो ठीक हैं, और आप सुनाइए। ये सुनना था कि टीचर ने हमें ज़ोरदार चमाट मारा और अपनी खैरियत बता दी। टीचर ने बोला, आयशा अल्लामा इकबाल मरने से पहले क्या थे? टीचर वो थे जिंदा। ये सुनना था कि टीचर ने हमें घूरते हुए देखा और बोला, आयशा कायदे आज़म कब पैदा हुए? टीचर 1876 में। जी बताइए 1880 में क्या हुआ था? माशाल्लाह कायदे आज़म चार साल के हुए थे, चार साल के। ये सुनना था कि टीचर ने बेहोश होते हुए कहा कि आयशा अगले साल भी आप मेरे साथ होंगी, आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? शुक्रिया।
वेरी नाइस, अच्छी तकरीर की इन्होंने भी। नेक्स्ट हमारी जनाब कंटेस्टेंट हैं, बड़ी ही ये भी क्यूट सी हैं, आमना रियाज। आमना आए डाइस पर, आप भी इजहार ख्याल करें। ढाई मिनट का टाइम है, दो मिनट पर पहला बजर, ढाई मिनट पर दूसरा बजर बजेगा।
इनका नाम ज़रा दोबारा बता दें।
आमना रियाज।
इलियास?
रियाज, रियाज।
रियाज।
आमना रेडी है?
जी।
चलें, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब।
कभी खांसी, कभी नज़ला, कभी बुखार, ऐसा मेरे साथ ही क्यों होता है सदर आली वक़ार? मेरी सेहत ऐसी के मकड़ी भी शर्माए, जान ऐसी के ककड़ी भी ना उठ पाए, और तेज़ हवा में दुपट्टे की बजाय मेरी बाडी उड़ी उड़ी जाए। जनाब आला, मेरी दादी अम्मा बताती हैं, जब मैं पैदा हुई तो मुझे अंगूठे पर रखा गया, दूरबीन से देखा गया, माचिस की तिली से उल्टा पलटा गया, जूलर्स के रती तोले और माशे वाले तराजू में तोला गया। इसीलिए तो टाएं टाएं करता मेरे दिल का ये तोता है, ऐसा मेरे साथ ही क्यों होता है? जनाब आला, मेरे दादा रियासी के प्रोफेसर थे। जब मैं पैदा हुई तो उन्होंने कुछ हिसाब किताब लगाया और बड़े फ़ख्र से भरे ख़ानदान में फरमाया, मेरी ये पोती एक और इकलौता पीस है, इसकी कीमत 420 है। जब लोगों ने क्यों और कैसे का सवाल उठाया तो दादा हुजूर ने भी जवाबन बताया कि इसका पैदाइशी वज़न तीन पाउंड है और आजकल करेंसी मार्केट में ब्रिटिश पाउंड 140 रुपये फ़ी पाउंड है। दादा के इस हिसाब किताब के चक्कर ने हमारा घन चक्कर बना दिया, उसी रियाजी में हमें अव्वल नंबर की भुलक्कड़ बना दिया। हमारा हाल बड़ा बेहाल है, जिसको कहना भी महाल है कि फ्यूचर के ख्वाब देखे थे माजी में रह गए, अंग्रेजी में जो हम पास हुए रियाजी में रह गए। अब हमारे दादा का कहना है मेरी ये पोती तो बेपेंदे का लोटा है। अब आप ही बताएं सदर आली वक़ार, ऐसा मेरे साथ ही क्यों होता है? जनाब आला, अब आप ही सोचिए मेरे दिल का क्या ठिकाना हो और मेरे दिमाग को क्यों ना पक जाना हो कि जब भी मुझे किसी शादी में जाना होता है, मेरे इम्तिहानात का ज़माना होता है, गर्मियों की छुट्टियों में पाकिस्तान की सैर को जाना होता है, तो ऐसे में ही बिना वीज़ा के कोरोना को क्यों आना होता है? घर के बीस बड़ों के बाद जब मुझे नहाना होता है तो ऐन उस वक्त नलकों से पानी के आखिरी कतरे को क्यों जाना होता है? वैसे मुदस्सिर भाई, क्या आपके साथ भी ऐसा फसाना होता है? कहीं पे निगाहें और कहीं पे निशाना होता है। अगर आप सब लोगों के साथ ऐसा नहीं होता तो फिर ऐसा मेरे साथ ही क्यों होता है? शुक्रिया।
<laughs> वेरी नाइस। अभी तक के जितने भी मुकाबले हुए ना, मुझे आज का मुकाबला सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है। बाकी मेरे जजेस बताएंगे। मैं चाहूँगी तीनों डिबेटर्स यहाँ पर आ जाएं, तीनों क्यूट क्यूट छोटी छोटी बच्चियाँ आ जाएं। मुदस्सिर, सुमैया, मुझे अभी तक जितने भी हुए ना कंपटीशन, ये सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है।
बहुत अच्छा
पता नहीं
हम्म
मुकाबला था जी,
शायद
बहुत अच्छा मुकाबला था,
बिल्कुल।
हम्म,
लेकिन अच्छी थी तकरीरें तीनों बच्चों की माशाल्लाह। लेकिन जो हमारी तीसरी कंटेस्टेंट हैं आमना, आमना का मुझे अंदाज़ बहुत अच्छा लगा और हंसी मुझे ज़्यादा जो है वो आई है हमारी अबीहा।
अच्छा, अबीहा, मुझे अबीहा के <laughs>
अब मुझे अबीहा ने बहुत हंसाया।
तो आज की जो तकारीर है वो एक एक दो तो आपके पास टाई हैं और एक आपके पास जो है वो पहले नंबर पर हैं अपने मवाद की वजह से, और उस लिहाज से जी मेरे पास जो है वो टॉप कर रही हैं वो हैं आमना रियाज, आज की विनर हैं, और बाकी दोनों बच्चे बराबर हो गए।
जी हाँ। हम्म हम्म
बच्चों को स्पेशली इन करवाया था क्योंकि बड़ों के कंपटीशन था, तो हमने बच्चों को बच्चों के मौज़ूआत के साथ रखा, एक स्पेशल उनकी एंट्री हो जाए।
हम्म, तो
आगे आज के जीतने वाले और आगे भी आपको सरप्राइज दूँ, कल भी यही है, हमारे पास बच्चे ही हैं।
कल भी बच्चे हैं।
और उसके कंपटीशन में
चलें फिर आज की जो हमारी विनर हैं वो हैं आमना रियाज। आमना, आपको बहुत मुबारक हो, आप नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई कर गए। अभी आपकी तकरीर भी बहुत अच्छी थी, आपकी भी बहुत अच्छी थी, और इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आपको आगे कहीं दोबारा से एडजस्ट कर सकें, मौका दे सकें।
आयशा और अबीहा को भी बहुत बहुत मुबारक, बहुत अच्छी तकरीर की है
मैं पर्सनली फेवर करूँगी क्योंकि मुझे अबिहा की तकरीर बहुत अच्छी लगी,
नहीं नहीं, अच्छा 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 मुकाबला था।
जी।
बहुत अच्छा, वेरी नाइस। आप तीनों ने बहुत अच्छा मुकाबला खेला।
ए नूरे खुदा नूरे बसीरत की तलब है,
रमज़ान का सदका तेरी रहमत की तलब है।
मख्फी हैं इसी माह में रहमत के करीने,
गर्दाब से निकले हुए बख्शिश के सफीने,
गोया हैं तेरे इश्क में हम सब बराबर,
मजलिस को तू गुलदस्ता फिरदौस बना दे,
रिंदों को सनाए शह लौलाक पिला दे,
तू शम्मे कलम को यदे बैज़ाई अता कर।
बच्चों को तो इफ्तार में तस्नीम अता कर। रमज़ान मुबारक की खुसूसी नशरियात Ramzan Mein BOL सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर।
रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी नशरियात Ramzan Mein BOL, सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट।
Ramzan Mein BOL।